एक बार दो गाउवाले जंगल के रास्ते से गुजर रहे होते हैं तभी उनके सामने एक सिर्कटी लाश आ जाती है उसे देख कर वो दोनों घबरा जाते हैं और भागने लगते हैं तभी रास्ते में उन्हें एक जोपरी दिखाई देती है वो दोनों उस जोपरी का दर्वाजा खट-कटाने लगते हैं तभी जोपरी का दर्वाजा खुलता है और वो दोनों अंदर खुश जाते हैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया भाई साहब आपने हमारी जान बचा ली शुक्रिया की कोई जरूरत नहीं है मैंने तुम्हारी जान बचाने के लिए उस सिरकटी लाज से दुश्मनी मोल ली है अब वो मुझे भी जिन्दा नहीं छोड़ेगी तुम्हें मुझे पैसे देने होंगे नहीं तो तुम अभी के अभी मेरे घर से निकल जाओ अरे नहीं नहीं आप हमसे सारे पैसे ले लो लेकिन आज रात हम यहीं रुकने तो ठीक है मुझे मन्जूर है फिर वो दोनों अपने सारे पैसे उसे दे देते हैं वो आदमी खुश हो जाता है फिर एक दिन जग्गू अपनी पतनी को साइकिल पर बिठा कर उसे उसके माई के छोड़ने जा रहा होता है उस दिन जग्गू बहुत खुश होता है अरे बाबा, शुक्र है भगवान का ये माई के जा रही है अब दोड़े दिन मैं चैन की साथ लूँगा अजी, क्या कहा आपने? अरे, कुछ नहीं, मैं सोच रहा था कि इतने दिन मैं तुम्हारे बिना कैसे रहूँगा? अजी, आप घबराएं नहीं, ऐसी बात है तो मैं दस दिन की जगा पांच दिनों में ही आ जाओंगी अरे, नहीं नहीं प्रियतम, तुम तुम इतने दिनों के बाद अपने माय के वालों से मिलोगी वो विचारे भी तुम्हें कितना याद करते हैं? कोई बात नहीं, तुम पूरे दस दिन वहां रहना, मैं अपना खयाल रख लूँगा यह ठीक है? फिर कुछ देर के बाद जंगल का रास्ता आता है अजी, ये तो वही जंगल है ना? जहां लोगों को वो सिरकटी लाश दिखाई देती है हाँ प्रियतम, लोग तो यही बोलते है अजी, तो फिर आप इस रास्ते से क्यों आ गए? अरे, दूसरे रास्ते से तुम्हारे माएके पहुंचने में पूरा दिन लग जाता है यही रास्ता ठीक है तुम डरो नहीं मैं तुम्हें सही सलामत तुम्हारे माएके पहुंचा दूँगा फिर शीला डरी सहमी जगू को पकड़ कर साइकल के पीछे बैठी रहती है तभी कुछ दूर जाते ही उन्हें अजीब अजीब सी आवाजे आने लगती है जगू साइकल रोग देता है परिम्बर गए रे जी है कैसी आवाजे आ रही है जी लगता है कोई जंगली जानवर है तों डरो नहीं तभी वो सिरकटी लाज उनके सामने आकर खड़ी हो जाती है उसे देखकर उन दोनों की हालत खराब हो जाती है फिर जगू साइकल को वापस घुमा कर तेजी से दोडाने लगता है अरे शीला कस के पकड़ना तभी एक गड़ा आता है और शीला धड़ाम से साइकल से नीचे गिर जाती है अरे मर गई रहे अजी मेरे लिए रुकिये तभी जगू पीछे मुड़कर देखता है तो उसे शीला जमीन पर गिरी हुई देखती है वो सिरकटी लाज भी उसी ओर आ रही होती है अरे नहीं अब क्या करूँ अगर इसे बचाने गया तो मैं भी मरूँगा नहीं नहीं मैं वापस नहीं जा सकता छोड़ो इसे यहीं मरने देता हूँ अच्छा है जान छूटेगी फिर इतना सोचकर जगु वाँ से भाग जाता है और साइकल दोडाते हुए सीधा अपने गाउँ पहुच जाता है नहीं मुझे दूर रहो मुझे जाने दो प्लीस मुझे जाने दो आजी आप मुझे यहां केला छोड़कर कहां चलेगे जी वहीं दूसरी तरफ जगु गाउँ पहुच जाता है उसे घबराया हुआ देख गाउँ वाले उससे कारण पूछते हैं फिर इतना बोलकर जगु अपने घर चला जाता है अरे वावा शुक्र है भगवान का बला टली मैं तो दस दिन की खुशिया मना रहा था भगवान ने तो जिन्दगी भैर की खुशिया दे दी अरे वावा अब मैं आज़ाद हूँ अब तक तो वो सिरकटी लाश ने शीला का काम तमाम कर दिया होगा अरे ये क्या इसका पती तो इसे यही मरने के लिए छोड़ कर भाग गया इसने तो सारी तरकी पर पानी फिर दिया अब इस औरत का क्या करूँ मुझे छोड़ तो मुझे मत मारो अज़ी आप कहा है मुझे यहाँ अकेला छोड़ कर कहा चले गए सिरकटी लाश को शीला की हालत पर तरस आजाता है और वो अपना काला कोट उतार देता है और अपनी असलियत उसके सामने ले आता है अरे नहीं तुम तो इक आम इंसान हो तुम कोई लाश नहीं हो तभी वो जोपड़ी वाला आदमी भी वहाँ पहुँच जाता है अरे ये तुमने क्या किया अपनी असलियत के बारे में इस आउरत को क्यों बता दिया हम यहाँ लोगों को डराते हैं ताकि उनसे पैसे एड़ सकें लेकिन तुम्हारी हालत देख कर मुझे तरस आ गया तुम्हारे पती ने तुम्हारे साथ ठीक नहीं किया वो तुम्हें यहाँ मरने के लिए छोड़ कर चला गया हाँ तुम सही कहते हो इन्होंने मुझे धोखा दिया अब मैं इने नहीं छोड़ूँगी फिर शीला उस बेरूपिय का कोट पहन लेती है और सिरकटी लाश का रूप ले लेती है और वापस अपने घर की ओर चल देती है घर पहुँचकर वो खिडकी से जहांक कर देखती है तो उसे जग्गु दिखाई देता है वो पलंग पर आराम से लेटा होता है और अंगूर खारा होता है अरे वावा आज तो मज़ा ही आ गया उसकंबक खौरत से पीछा तो चुछा शीला खिडकी से ये सारी बातें सुन रही होती है अरे नास मिटे तुझे क्या लगा तुछ इतनी आसानी से मुझसे पीछा चुड़ा लेगा अरे आज तब पर्टी हनी चाहिए रोकी को बुला लेता हूं फिर जग्गु अपने दोस्त रोकी को घर बुला लेता है और वो दोनों मिलकर शराब पीने लगते हैं आरे जग्गु भाई ये तो अच्छा हुआ भाभी चिक चिक बहुत करती थी अब हम चैन से रोज पार्टी करेंगे तब ही शीला खिड़की से गुर्राने लगती है उसके गुर्राने की आवाज सुनकर वो दोनों डर जाते हैं अरे जग्गु भाई ये कैसी आवाज थी भाई तब ही उनकी नजर खिड़की पर पड़ती है तो बाहर उन्हें सिरकटी लाश खड़ी हुई दिखाई दोती है अरे मर गए रे ये सिरकटी लाश तो मेरा पीछा करते करते यहां तक पहुँच गई अरे भाई मैं तो सिर्फ यहां दारूपी में आया था मुझे जाने दो फिर वो सिरकटी लाश घर के अंदर आ जाती है उसे अपने सामने खड़ा दे उन दोनों की हालत खराब हो जाती है तब ही जग्गू की नजर शीला की साड़ी पर पड़ती है अरे इका इन तो शीला की साड़ी है ये क्या गड़बड है भाई आरे मारगाए रे सीरा भाभी तो सिरकटी लाश बन गई रे अई मम्मी अब क्या होगा अरे रोकी भाई डरो नहीं मुझे तो दाल में कुछ काला लग रहा है अगर ये भूत होता तो हम पर हमला जरूर करता ए भूत हम तुझसे नहीं डरते हमें मार कर दिखा आरे नासमीते क्यों अपनी मौत को अपने पास बुला रहा है पागल हो गया है क्या मरना चाहता है क्या अरे नहीं इन्हें तो मेरी अस्तियत के बारे में पता चल गया अब क्या करूँ अगर कोट उतर गया तो मैं बेनकाब हो जाओंगी तब ही जग्गु आगे बढ़ता है और कोट को खीच देता है शीला की असलियत सामने आ जाती है तो तुम हो मेरा शक्स सही निकला तुम तो मुझे वहां मरने के लिए छोड़ाय थे मुझे अब तुम्हारी असलियत के बारे में पता चल गया है अच्छा हुआ तुम्हें पता चल गया कि मैं तुमसे परेशान हो चुका हूँ गाओं वालों की नजर में तुम सिरकटी चुड़ायल का शिकार बन चुकी हो क्यों ना मैं ही तुम्हें माड़ा लूँ फिर जग्गु चाकु उठाता है और शीला की गर्दन पर रख देता है अरे नास मितय ये क्या कर रहा है हाभी को सच मैं जान से मानना चाहता है क्या अरे भागो रे ये जग्गु तो पागल हो गया है इसके उपर तो खुण सवार हो गया है फिर रौकी वहां से भाग जाता है तभी वो बहरूप्या पुलिस को ले कर वहाँ पहुँच जाता है और पुलिस जग्गु को पकड़ लेती है और उसे जेल भेज देती है वो बहरूपिय मनी मन शीला को चाहने लगता है फिर शीला जगु से तलाक ले लेती है और उस बहरूपिय के साथ अपनी जिन्दगी खुशी-खुशी बिताने लगती है जी अब से आप ये सिरकटी लाश मत बनना आप मेहनत से पैसे कमा कर लाना